Crime Story के आज के एपिसोड में हम जिसके बारे में बात करेंगे उसे आप कई नामों से बुला सकते हैं आप चाहे तो इन्हें बाहु बली या रॉबिन हुड कह सकते हैं चाहे तो एक बदनाम गुंडा या अपराधी कह सकते हैं या फिर विधायक या माननी ये भी कह सकते हैं इनके उपर तो सारे नाम ही फिट बैठते हैं हम बात करें बिहार मुकामा के विधायक अनन्त कुमार सिंग उर्फ छोटे सरकार की इनकी कहानी बॉली वुड की हिंदी फिल्मों की तरह बिल्कुल मसालेदार है एक बदनाम गुंडा जो नेताओं को चमकाते चमकाते खुद कैसे नेता बन गया इस एपिसोर में हम उसकी पूरी कहानी जानेंगे अनन्त कुमार सिंग के आप राधि की तिहास और राधितिक सफर पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे लेकिन उसके पहले वो कितने काबिज जन प्रतीनी धी है उसके कुछ उधारन आप जरूर देख रीजिए दिली काहल कुल लोग जा रहा है हाँ गाड़ी साते हो जब है हावाई जहार्ट जाई भाहुबली हम नहीं है बाहुबली जब हम होते हैं काजो बोट लूटके बनते तक दे बाहुबली हैं हम जब से बन रहे हैं हाँ जोड़के बन रहे हैं गोली पीस्ता उसे बोट रही हम मांगें ने कोई ब्यक्तिक कहेंगे क्या ना सी हम को कहें को तो आप और देवे परत तो देखा आपने बिहार के मोकामा विधायक अनन सिंह के लिए चुनाव जीतना यह राजनीती की बात लेकिन अपराद की दुनिया में अनन सिंह का सच में कोई अन्च नहीं है कानुन की किताब में शायद ही कोई ऐसी धारा बची हो जिसके तहप अनन सिंह के नाम पर मुकद्मा दर्ज ना हो अनन्द सिंग पर कई संगिन मामले दर्ज हैं जिसमें हत्या, किड्नैपिंग, फिरोती, डकैती जैसे मामले शामिल हैं एक रिपोर्ट के मुताबिक बिहार के सिबाड थाने में ही कुल तेई संगिन मामले दर्ज हैं लेकिन मजाल है कि अनन्द सिंग किसी से भी डर जाएं, पुलिस के आला अधिकारी भी उनसे खौप खाते थे, गिरफतारी के बाद भी बिहार के आला अफसर उनके नाम के आगे जी लगाना नहीं भूलते थे। इदायक श्री अनन्द सिंग जी के तरह अनन्द सिंग अपने राजनीतिक पहुँच से इन में से कई मामलों में बड़ी हो चुके हैं। 2005 में लालू परसाद के खिलाफ चुनाओ लड़ने के दोरा, नितीस ने बिहार को अपराधियों से मुक्ष कराने का वादा तो किया, लेकिन चुनाओ जीतने के लिए अनन्द का ही सहारा लिया था। सत्ता में आने के बाद बिहार में हजारों अपराधियों को अदालतों की ओर से दोसी करार दिया गया। हजारों अपराधी जेल भेजे गया, जिनमें से लालू परसाद का करीबी मुहम्मद शाहबुदीन भी शामिल था। लेकिन मजाल थी कि कोई अनन्द सिंग को छूने की हिम्मत भी कर सके। साल 2005 में इस उनाओ जीत कर विधायक बनने वाले मुकामा के जौन की अपनी अपनी अलग ही सरकार चलती थी। जो पूरे बिहार में छोटे सरकार के नाम से मशूर भी हैं। इलाके में इनका खौफ इतना जादा था कि अगर इलाके में कोई छोटी-मोटी घटना हो जाए या कोई बड़ी घटना हो जाए तो लोग पुलिस और प्रशासन के पहले अनन्द सिंग के दर्बार में जाना पसंद करते थे। इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि 1990 के दशक में इसके पास के ही गाओं के बदमास ने बाढ़ बजार में वैपारी को किड्मैप कर लिया था। पुलिस कुछ नहीं कर पाई और मामला अनन्द सिंग के पास गया, अनन्द ने अपने गुर्गों के साथ किड्नैपिंग करने वालों के घर पर धावा बोल दिया। दोनों ओर से जबरदस्त गोली बारी हुई जिसमें कई लोग मारे गए, हाला कि बाद में इस घटना ने जातिवादी रंग ले लिया और मामले में राजनीती शुरू हो गई। कई बड़े नेता भी इस लड़ाई में फूद गए थे लेकिन उस वक्त के मीडिया रिपोर्ट की माने तो अनन सिंग जब किड्नैपर सर धावा बोलने आया था तो वो घोडे पर सवार होके सबसे आगे चल रहा था और इतना ही नहीं अनन सिंग ने सिर पर सोने का मुकु परकार ने जब इस मामले में अनन सिंग ज़ सवाल पूछ था तो सकता के नशे में सूर विधायक ने पत्रकार की ही जम कर पिटाई कर दी थी Prakash had gone to Anand Singh's house to get his version for a story. Anand Singh beat up the NDTV reporter, snatched the car keys and also smashed the camera. The cameraman ran for half a kilometer to inform authorities about the incident. Prakash was reporting on a story on the recovery of a sack containing a woman's body in the Patel Nagar area of Patna. पूलते थे हमेशा कानून को ठेंगा दिखाने वाले अनन सिंग की जिन्दगी में भी वो इस दिन आया जब कानून ने उनके उपर शिकन जा कसा. 2015 के जून महीने में अनन सिंग के परिवार की किसी महिला के साथ पतना के बाढ़ बजार इलाके में चार यूकों ने छेड़ खानी कर दी थी. खबर जैसे ही अनन सिंग तक पहुंचती है पतना के उनके विधायक आवाज से गुंडों से भरी एक कार निकलती है. चार लड़कों को भड़े बजार से उठाया जाता है लेकिन इसी बीच पतना पुलिस को इसकी भनक लग जाती है और पुलिस की स्पेशल टीम अनन सिंग के गाव पहुंचती है. चार में से तीन लड़के तब तक बुरी तरह पिट चुके थे और उनकी हालत काफी गंभीर थी. मगर एन वक्त पर पुलिस उन्हें बचा लेती है और अनन सिंग के पांच गुंडों को गिरफ्तार भी कर लेती है. कहा जाता है कि इसको लेकर काफी हंगामा हुआ था. आरोप है कि अनन सिंग के इशारे पर उनके गुर्गों ने चारो यूकों को किड्नैप किया था. जिन में से एक युवक की दर्दनाग तरीके से हत्या कर दी गई थी. जिसका शव अगले दीन जंगल में पड़ा मिला था. पतना पुलिस को इस बात का पूरा भरोसा था कि इस घटना को अनन सिंग के इशारे पर ही अंजाम दिया गया है. लेकिन अनन सिंग को गिरफ्तार करने और उनके खिलाब सबूर जुटानी की हिम्मत किसी में भी नहीं थी. अनन सिंग के गिरफ्तारी में पटना के दो S.S.P. की एहम भूनका थी. एक थे जितेंड राना जिनका इसी केस की वज़ा से निती सरकार तबादला कर रही थी तो दूसरे थे विकास वेभव जिन्होंने आते ही अनन्थ सिंग को गिरफ़तार किया 23 जुन दो पहर एसेसपी जितेंड राना तबादले से पहले अपना प्रेस कॉनफरेंस बुलाते हैं और अनन्थ सिंग की केस से जुड़ी सारी फोल खोल कर रख देते हैं इसके बाद जब नए एसेसपी विकास वेभव आते हैं सबसे पहले उन्होंने अनन्थ सिंग के घर के तलासी के लिए सर्स वारंट लिया और 24 जुन को पटना के अलग-अलग जिलों में फोर्स इकठा कर अनन्थ सिंग के घर की तलासी लिए तलासी के बाद घर से कई सबुत बरामद हुएं और इसी दिन सांद को अनन्थ सिंग की गिरस्तारी हुई इसके बाद रात को ही उन्हें मज़ स्टेट के सामने पेश किया गया और जहां से उन्हें 14 दिनों के लिए नयाई खिरासत में उसी बेउर जिल में भेज दिया गय जहां पहले वी अनन्थ सिंग रह चुके थे यह पहला मौखा नहीं था जब अनन्थ सिंग के घर पर शापे मारी हुई थी साल 2004 में भी स्टीएफ ने अनन्थ सिंग के घर पर शापे मारी की थी और फिर घंटों गोली बारी हुई थी कहा जाता है कि इस गोली बारी में अन जैसे घर में अनन्त सिंग ने 50 परिवारों को किराये का मकान भी दिया था जिसके पीछे की वज़ा एकदम साफ थी कि अगली बार अगर पुलिस या स्टीय फूर पर शापे मारी करें तो यह 50 परिवार अनन्त सिंग का ढाल बन सके अनन्त सिंग ने जुर्म की दुनिया के सा स्यासी गल्यारों में भी अपनी पैट बढ़ाई और निस्थ कुमार के करीपियों में से एक हो गया निदीष की दोस्ती अनन्त को रासवी आई और 2010 से की टिकट पर छुनाओ जीत गया इसके बाद 2010 निथी वई जेडियो कि टिकट पर चुन सुनाओ जीता लेकिन नजर डालते हैं अनन्त सिंग से जुड़े कुछ विवादों पर अनन्त सिंग का एक वीडियो आया था जिसमें वो AK-47 राइफल लेकर नाचते दिख रहे थे अनन्त पर दो बार जालनेवा हमला भी हो चुका है लेकिन वो बच गया बिहार के मुख मंत्री रहते हुए जीतन वा मानजी को अनन्त सिंग ने धमकाया था अनन्त नितीज सरकार में मंत्री रही प्रवीन अमान उल्लाह को भी खुलियाम धमकी दे चुका था 2013 में अनन्त उसवक्ष चर्चा में आया जब वो अपनी लगजरी कार को छोड़ कर बग्गी पर सवारी कर विधान सभा पहुचा था अनन्त सिंग पत्रकार से लेकर पुलिस तक से हाटा पाई कर चुके है 2013 में अनन्त सिंग पर पत्ना के पौश पाटली पुत्रा कॉलिस हित अपने होटल के सामने अथी क्रमन करने का भी आरोप लग चुका है विधायक बनने के पास साल बाद ही अनन्त सिंग की संपत भी कई गुना बढ़ गई थी 2007 में जानवरों के मेले में अनन्त सिंग लालू परसाद यादव का घोड़ा लेकर पहुँचे थे लोगसवा चुनाओ 2019 के पहले अनन्त सिंग ने ये दावा किया था कि वो मुंगेर लोगसवा सीट से कॉंग्रेस के टिकट पर चुनाओ लडेंगे लेकिन कॉंग्रेस ने उनके आप राधित छवी को देखते हुए उनको न टिकट दे कर बलकि उनकी पत्नी नीलम देवी को टिकट दिया है बिहार की राधनिती से निकल कर अनन सिंग केंद की राधनिती में कब आएंगे ये तो आने वाला वक्त ही तै करेगा लेकिन आपको ये वीडियो हमारा कैसा लगा राधनिती में आप बाहु बली नेताओं और अपराध की एंट्री पर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राये जरूर दे और अगर आप ये वीडियो हमारे यूटूब पे देख रहें तो हमारे चरल को सर्स्क्राइब करें और अगर पेस्बूक पे देख रहें तो हमारे पेज को फॉलो करें और देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहें लोकमत न्यूज हिंदी के साथ